सब्सक्राइब करें और हाँ बैल आइकन को प्रेस करना ना भूलें समाजवादी पार्टी ने बिधानसवा सीट पर युवा ब्यापारी नेता बिन्यागरवाल पर दाउं लगाया है समाजवादी पार्टी की राष्ट्रिय अध्यक्ष अखले श्यादव ने आगरा दक्ष्रे विधानसवा पर वैश्रे सबाज के व्यापारी नेता विन्यागरवाल को चुनावी मैदान में उतारा है विने अगरवाल पिछले कुछ दिनों से दक्ष्वे विधानसवाज शेत्र में मद्दाताओं की बीच जाकर सपा की जन कल्यानकारी नीतियों से मद्दाताओं को अवगत करा रही है शुकरवार को सुबा विने अगरवाल ने गड़ी बधोरिया से जनसंपर्क अभ्यान की शुरुवात की सीन्यूस की टीम से रूबरू होते हुए विने ने कहा कि 10 साल से गड़ी बधोरिया जगदिशपुरा शेत्र में वर्तमान भाश्पा विधायक ने विकास के कोई कारण नहीं कराए है अगर वे मद्दाताओं की मतों से जीत कर विधायक बनते हैं तो निश्यत ही शेत्र में विकास कारे कराएंगे है ना और आकरोस है जनता बद्लाब चाती है दस साल में पता नहीं क्या किया जांकि जनता कह रहे हैं विधायक जी को देखा नहीं अगलिवा आप बोस्ति हमें प्यार और संबान देते हो और अपना बोट देते हो अपके दौर पर निश्यत आते रहेंगे जो भी विकास क समाजवादी लोहिया वाहिनी के राष्ट्री प्रवक्ता राहुल चतुरवेदी और समाजवादी पार्टी के राष्ट्री अध्यक्ष ने कहा कि विदानसवा चुनाव 2022 में सपा के प्रत्याशी पूरे प्रदेश में भारी मतों से जीत हासिल कर अखिलेश यादव को मुख्य मंत्री बनाने का कारे करेंगे राहुल ने कहा कि विने अगरवाल 23 तर्राड छवी के नेता है विने अगरवाल पिछले 15 सालों से विभिने सरकारों में वैशिस समाज की समस्याओं को उठाते रही है समाजवादी पार्टी को भी विने अगरवाल से काफी उमीद है सी न्यूस के लिए अजबाहदूर की रिपोर्ट